साथियों, आज छह राज्यों में जो चुनाव चल रहे थे पिछले महीने भर से तकरीबन, उनका परिणाम आ गया है। आपने भी देखा होगा। आ, कोई बहुत खास उलटफेर हुआ हो ऐसा नहीं हुआ। असम बंगाल में भाजपा और तृणमूल कांग्रेस की सरकार बची रही। तमिलनाडु में डीएमके आ गया एआईडीएमके की जगह पे। केरल में वामपंथ की सरकार थी, बनी रही। और एक और राज्य है, क्या नाम है उसका, नया नाम पौंडीचेरी का पुडुचेरी, यहाँ भाजपा की सरकार आ गई है। संख्याओं में ना जाए और मैं खास इस पे बातें भी नहीं करना चाहूंगा। बंगाल के बारे में हल्का सा, बंगाल में भाजपा ने पूरी ताकत झोंक दी थी, करोड़ों अरबों नहीं खरबों रुपए के पैसे लगे थे, सारी केंद्र सत्ता, केंद्रीय सरकार लग पड़ी थी, इलेक्शन कमीशन हो, पैरामिलिट्री फोर्सेस हो, और जो भी जितने भी थे उन्होंने पूरी कोशिश की, ईडी हो, आरएसएस का जो भी वहां पर ढांचा था पूरे रूप से लग गया। भाजपा के जो अपने कैडर थे बिहार और गुजरात से सैकड़ों हजारों की संख्या में लाए गए थे, पूरी कोशिश की उन्होंने, हर तरह के भाषा का इस्तेमाल, हर तरह की धूर्तता, हर तरह की चीज की गई। ऐसा नहीं कि दूसरे तरफ से नहीं हुआ, तृणमूल कांग्रेस की तरफ से हुआ। वामपंथी अपने जिस रूप में करते हैं वो करते हैं, उन्होंने अपनी सभ्यता दिखाने की कोशिश की और वामपंथ और कांग्रेस का साझा चुनाव अभियान था और उन्हें एक भी अभी तक शायद बाद में मिल गया हो, एक या दो मिल गया हो, लेकिन एक भी उन्हें सीट नहीं मिला, यानी उनका सफाया हो गया जहां तक बंगाल की बात है। आपको याद होगा राजीव गांधी ने इलेक्शन, राहुल गांधी ने कहा था कि हम बड़ी बड़ी भीड़ नहीं लाएंगे, भाजपा करता रहा, तृणमूल कांग्रेस के भी कुछ हद तक होता रहा। नरेंद्र मोदी ने गदगद होके एक भारी सभा में कहा आप लोगों को देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है, यानी अप्रत्यक्ष रूप या प्रत्यक्ष रूप से भी यह बात थी कि भाइयों आप आए, जैसे भी हो ये न के न प्रकारेण भाजपा को जीता है, और इस अर्थ में भाजपा का हार हुआ है।
नहीं तो उसे भी करीब सत्तर से अधिक बहत्तर सीट मिली है और दो सौ चौरानवे में से 220 या 218 जो भी है, ममता बनर्जी अभी तक के सूचना के हिसाब से अपना व्यक्तिगत चुनाव नंदीग्राम से हार चुकी है, मायने नहीं रखता। साथियों, इसका असर क्या पड़ा जनता पे, आम जनता पे, मजदूर वर्ग, किसानों पे, उन्हें क्या मिला? आप पे छोड़ता हूं। जी हाँ, विश्लेषण तो वही है, चुनाव में किस जगह से कौन जीता, कैसे जीता, कितने पैसे लगे, किसने क्या बोला, यह सब बेमानी है, खत्म हो चुका है। यदि सचमुच में एक ऐसी व्यवस्था लानी है जो इस व्यवस्था को हटाकर एक नई समाज बनाए जहां सबको रोजगार मिले, सबके लिए शिक्षा, एक वैज्ञानिक शिक्षा और स्वास्थ्य का सौ प्रतिशत बंदोबस्त हो, जहां कोई भी घर विहीन ना रहे, जहां किसी तरह का भी अन्याय अत्याचार हमारे औरतों पे ना किया जाए, ऐसे समाज, इन चुनाव से क्या होता है? उदाहरण देने की जरूरत नहीं है। चलिए, चुनाव पे साथियों मेरा इतना ही। एक छोटा सा खबर मैंने देखा टाइम्स ऑफ इंडिया में, मैंने पढ़ा, Supreme Court review validity of law on sedation. Sedation आपने सुना होगा, देश के खिलाफ काम करने की बात हो। और यदि सेडेशन का कानून किसी के ऊपर लगता है और साबित होता है, उसे आजीवन कारावास मिल सकता है, यानी उसकी जिंदगी खत्म हो गई। और यह सेडेशन अंग्रेजों ने भारत में लाया था, भारतीयों के खिलाफ। जी हाँ, अंग्रेजों ने लाया था। अंग्रेजी हुकूमत ने भारतीयों के खिलाफ यह कानून लाया था कि भारतीयों, तुमने यदि हमारे खिलाफ कार्रवाई की, नारा बुलंद किया, देश विद्रोह का मुकदमा तुम पर लगेगा और तुम्हें आजीवन कारावास दिया जाएगा। यह धारा है 124 ए इंडियन पेनल कोड। छह दशक हो गए भारत में जब सुप्रीम कोर्ट ने ही इस कानून को हटाने की बात को खारिज कर दिया था। गए होंगे कुछ लोग, उसने कहा था नहीं भारत में जरूरत है इसकी, उन्नीस सौ बासठ में इसकी जरूरत है ताकि जो मिसचिफ यानी जो बदमाशी करते हैं जो पब्लिक डिसऑर्डर पैदा करते हैं, हिंसा करते हैं, उनके खिलाफ यह धारा लगाई जा सकती, जरूरत है। यह भारतीय सत्ता को जरूरत है ऐसे लोगों के खिलाफ। उसके बाद उसमें बहुत सारे और भी बदलाव हैं और उसके अंतर्गत कई आते हैं। UAPA, Unlawful Activities Prevention Act, Public Safety Act, National Security Act, बहुत सारे आते हैं। और आज तो हजारों नहीं है लेकिन सैकड़ों की संख्या में कोई भी छात्र नेता हो, यहाँ तक कि वकील जो कि ऐसे लोगों के पक्ष में लड़ता है जो कि सरकार के खिलाफ उसने आवाज दी थी, लेखक, कवि, जी हाँ, पत्रकार, ये सब इस एक्ट के तहत जेल में बंद है। यहाँ पे जेल में बंद होने के बाद से बेल भी कम से कम तीन चार छह महीने तक नहीं मिलता, लगा दिया धारा लग गया। सरकार को यह अधिकार मिलता है, उस सरकार का यह प्रजातांत्रिक अधिकार है कि आप सरकार के खिलाफ जाएंगे, आप पर ये धाराएं लगाकर आपको जेल में, कारावास में डाल दिया जाएगा। और उसके बाद से आपके वकील भागते रहे यहां से वहां तक लेके सुप्रीम कोर्ट तक, आप जेल के अंदर रहेंगे। आप जेल के अंदर बीमार हो, मर रहे हो, बुरे हालत में हो, कोरोना वायरस हो गया हो, मानसिक रूप से विक्षिप्त हो चुके, कोई अंतर नहीं पड़ता, आप जेल में रहेंगे। और दो साल तक का प्रावधान है, उसके बाद से हो सकता है कुछ ना आपके खिलाफ बनता तो सरकार खुद ही वो खुद छोड़ देगी, आपका जो प्रतिरोध था वो खत्म। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट फिर से रिव्यू करेगी। दो पत्रकार जिनके खिलाफ ये धारा लगा हुआ है जेल में थे, वो आए हैं सुप्रीम कोर्ट के पास कि यह धारा ही गलत है, अब देश में इसकी जरूरत नहीं है। वह यह नहीं कर रहे हैं कि भारत की सरकार भारतवासियों के खिलाफ सेडिशन इस आधार पर लगाएगी, इसकी चर्चा नहीं। वो कह रहे हैं कि अब इसकी जरूरत नहीं है, भारत सुधर गया, बहुत बढ़िया हो गया, इनकलाब जिंदाबाद हम नहीं करेंगे भाई, ये धारा हटाओ। आपको क्या लगता है ये होगा? होगा तो फिर से जो हमारे कानून बनाने वाले हैं वो फिर से बैठेंगे, कहेंगे नहीं इसकी जरूरत है, फिर बन गया सुप्रीम कोर्ट को ओवरराइड कर देंगे, बात खत्म हो जाएगी। साथियों, एक और सवाल जो मेरे जहन में आ रहा है, तीन चार मिनट और बात करूंगा, बंद करूंगा उसके बाद। बहुत सारे कानून बने हैं, श्रम कानून जो पहले थे उसी को खत्म करने के लिए, और जिसमें आता है वह भी कि आठ घंटे काम करने की जो एक लिमिटेशन था मजदूरों का, कि इससे अधिक काम नहीं करेंगे हर रोज, और सप्ताह में एक दिन छुट्टी होगी, उसको खत्म करने की बात कर रही है सरकार। कानून कानून बन चुका है, यानी अब 10 से 12 घंटा करेंगे। इसका क्या असर पड़ेगा? दो तरीके से देख सकते हैं। मजदूरों का दोहन बढ़ेगा, यानी उसके जो मांस, हड्डी, खून, दिमाग तंतुएं जो काम कर रही हैं, जो वह ताकत उसकी बनती है, वह ज्यादा उसका घिसाई होगा प्रतिदिन, और वापस जाके जो अगले दिन आएगा उसकी भरपूर या पूरी कहें तो उसकी भरपाई नहीं हो पाएगी, यानी वह जल्दी मरेगा। 40-42 साल होते होते तक वह आगे काम करने लायक नहीं रह जाएगा। नए मशीन के आने के बाद से हो सकता है इस उम्र से पहले भी वो बेचारा हटा दिया जाए कि अब तुम पुराने जमाने के कलाकार रह गए हो, श्रमिक रह गए हो, में वह अब निपुणता नहीं रह गई, इसलिए तुम जाओ। लेकिन यहाँ तो काम करने लायक नहीं रह जाएँगे, ना भी मरे तो अब उनका जो आउटपुट होगा वो पहले जैसा नहीं रह जाएगा, हो जाएगा। तो एक तो ये होगा कि जल्दी से जल्दी इनको और निपटा दो, खत्म करो भाई, तीस साल पैंतीस साल की उम्र होते तो खत्म हो जाए। दूसरा ये होगा कि मजदूरों की जो छटनी हो वो बढ़ जाएगा, हो सकता है आपको पचास सौ रुपये अधिक दे दे। तीसरा ये है जो यह सरकार चाह रही है कि मजदूरों के ऊपर जो खर्च हो रहा है उसको कम किया जाए, यानी पूंजीपति वर्ग का मुनाफा बढ़े। एक तो एक कानून है, कानून बहुत सारे हैं, छटनी का कानून, हायर एंड फायर की जो बात है, बहुत सारे हैं। और इसका दूसरा पहलू यह है कि हम कानूनों को यदि बहाल भी कर ले तो हम कौन से बड़े अच्छे हालत में थे। मान लीजिए हमारी क्षमता बढ़ जाती है, मजदूर वर्ग इस देश का पूरी तरह से खड़ा हो जाता है, चाहे वो मजदूर खेत में हो, चाहे वो खान में हो, फैक्ट्री में हो, सड़कों पे हो, ठेला वाला हो, कहीं का मजदूर सारे जुट गए और इस सरकार को ठप कर दे, सिविल डिसोबीडियंस का नारा दे, और सरकार झुक जाती, पूंजीपति वर्ग झुक जाता है, वो कहता है भाई बंद करो, इनकी मांगे मान लो, नहीं तो हो सकता है क्रांति ही कर गुजरे, और आपको वापस कुछ सुविधाएँ मिलती है। फिर कौन सा बड़ा कल्याण होगा, फिर आप कमजोर पड़ेंगे, फिर ढाक के वही होगा। दूसरा पक्ष यह है साथियों, सोचना है ऐसे इन पूंजीपति वर्ग के हाथ से उस सत्ता को ले ली जाए, जी हां, अपने हाथ में किया जाए, ताकि ये फिर कभी भी इतने ताकतवर ना हो, इतने विषैले ना हो, ऐसे दांत इनके ना हो कि हमारे खिलाफ ऐसे कानून बना सके। जी हाँ, यदि आप समझ गए हो तो आधा अधूरा बात है। हम सत्ता लेके इस पूंजीपति वर्ग को ही खत्म कर देंगे, ना रहेगी बांस ना बजेगी बांसुरी। सोचिए। धन्यवाद साथियों। इंकलाब।